नमस्कार बच्चों, आपका ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। मेरा नाम मिंकल वर्मा है और आज अपन Shabd Gyan के अंतर्गत च, छ, ज, ज ये पढ़ेंगे। पिछली कक्षा में हमने क, ख, ग, ग, ड़ पढ़ लिया था। अब अपन आगे बढ़ते हैं। ओके बच्चों, आप अपनी Shabd Gyan को निकाल ले, साथ में अपन वर्णमाला के च, छ, ज, य को पढ़ते हैं। चलो बच्चों, अब अपन पढ़ते हैं इसे। च, च से चरखा। च से क्या होता है बच्चों? च से होता है चरखा। चरखे का प्रयोग धागा बुनने के लिए किया जाता है और यहाँ पर ये चरखे का एक चित्र दे रखा है जिसे आप अच्छे से ध्यानपूर्वक देखिए। इसे अपन कहते हैं चरखा। तो च से चरखा। चलो अपन अब आगे बढ़ते हैं। च से चम्मच। च से होता है चरखा, च से होता है चम्मच। चम्मच का प्रयोग अपन घर में दूध पीने के लिए भी करते हैं बच्चे, कुछ लोग खाना खाने के लिए करते हैं, कुछ कुछ बच्चे तो उस चम्मच से चीनी भी खाते हैं। तो च से चरखा, च से चम्मच। च से चटाई। आपने बच्चों अपने घर में जब नीचे बैठते हो, जब आप बच्चों अपने घर में नीचे बैठते हो तो आप चटाई बिछाकर बैठते हो। तो च से चटाई, च से चरखा, च से चम्मच, च से चटाई। चटाई का चित्र देखिए आप जरा। चलो अब अपन बढ़ते हैं आगे। हमने पढ़ा च से चरखा, च से चम्मच, च से चटाई। अब अपन बढ़े हैं छ की तरफ। छ से छाता। छाते का क्या प्रयोग होता है बच्चों? जब कड़क सी बारिश आती है या धूप आती है तो उसके बचाव के लिए अपन छाते का प्रयोग करते हैं। छाते की सहायता से हम बारिश से, धूप से बच जाते हैं। तो छ से छाता। छ से होता है छाता, तो छ से होता है छत्ता। आप, आपने देखा होगा मधुमक्खियां कहाँ पे रहती है? ये होता है मधुमक्खियों का घर। छ से छत्ता। इसमें वो क्या करती है? फूलों से शहद को चुरा कर इसमें रखती है। आपने शहद चखा होगा मीठा मीठा। तो छ से छत्ता, छ से छाता, छ से छत्ता। अब अपन बढ़ते हैं आगे।
छ से छलनी। छलनी का प्रयोग क्या होता है? जो भी दूध, दही या फिर छाछ, जो भी द्रव्य पदार्थ होते हैं, अगर उनमें कुछ गंदगी चली जाए, जैसे कि कुछ भी हो सकता है, कचरा चला जाए, तो अपन इस छलनी के प्रयोग से उसे छान कर उसका प्रयोग कर सकते हैं। छानने के लिए किसका प्रयोग होता है? छलनी का। तो छ से छ, छ से छाता, छ से छत्ता, छ से छलनी। चलो अब अपन आगे बढ़ते हैं। ज से जहाज। आप कभी, आपने कभी जहाज की सवारी की है पानी के अंदर? जहाज कहाँ चलता है? पानी के अंदर। देखो ये जो सुंदर सा चित्र है, ये है जहाज, पानी में तैरता हुआ जहाज। ज से जहाज। आगे बढ़ते हैं। ज से जग। जग का क्या काम होता है? अपन जग के अंदर दूध रख सकते हैं, पानी रख सकते हैं, कोई कोई तो इसमें जूस भी रखते हैं, नींबू पानी भी। तो जग क्या करता है? कोई भी द्रव्य पदार्थ होता है जैसे पानी, जूस, उसको अपन इसमें संभाल करके रख सकते हैं। तो ज से जग, ज से जहाज, ज से जग। आगे बढ़ते हैं। ज से जामुन। जामुन क्या है? ये एक मीठा सा फल है जो कि अंगूर की तरह दिखाई देता है। आपने जामुनों को देखा होगा पेड़ पर लटकते हुए। तो ज से जामुन, ज से जहाज, ज से जग, ज से जामुन। अब अपन बढ़ते हैं आगे। ज, वो था ज से जहाज। अब ये है ज, ये है ज से झंडे वाला ज। इसमें आता है ज से झरना। आपको झरने का सुंदर सा चित्र दिखाई दे रहा है। देखो ये पहाड़ों से होकर के जल नीचे आ रहा है, जल झर रहा है ना नीचे की तरफ, इसीलिए इसे कहते हैं झरना। तो ज से झरना। आगे बढ़ते हैं अपन। और क्या होता है ज से? झंडा। ज से झंडा, ये अपना नेशनल फ्लैग है, झंडा। आपने देखा होगा झंडे बहुत सारे होते हैं, हर एक देश का अलग झंडा होता है, और ये है हमारे भारत का फ्लैग, ज से झंडा। झंडा कब लहराते हैं? अपन अपन की आजादी के दिवस को याद रखने के लिए फ्लैग को कब लहराते हैं? 15 अगस्त और 26 जनवरी को भी इसे लहराते हैं। तो ज से झंडा। झ से झाड़। झाड़ एक झाड़ू की तरह दिखाई देता है। ये है ज से झाड़, ज से झरना, ज से झंडा, ज से झाड़। चलो अब अपन आगे बढ़ते हैं।
हमने पढ़ा च छ ज च और ये है ये। ये का मतलब, इसका मतलब कुछ नहीं होता है। तो हमने क्या पढ़ा? च से चम्मच, छ से छाता, ज से जहाज़, झ से झरना, ये ये का मतलब अणमण कुछ नहीं। चलो बच्चों, आप इसे बार बार रिवाइज करते रहिए। इस वीडियो को तब तक देखिए जब तक आप इसे अच्छे से याद ना कर लो। तब तक के लिए धन्यवाद।